Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे some questions, some more questions on CHS entrance examination. तो ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन आपका 67 है। Three persons can build a wall in four days. तो थ्री पर्सन्स जो हैं एक वॉल को बिल्ड कर रहे हैं फोर डेज में। तो पूछा है क्या, how many days, how many days four persons will take to complete the same wall. तो कितने दिन में फोर पर्सन्स मिलकर के उसी सेम वॉल को बना लेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर दो क्वांटिटी दी हुई है, एक दिया है नंबर ऑफ पर्सन्स और एक दिया है नंबर ऑफ डेज। अब इन दोनों क्वांटिटीज को पहले लिख लेते हैं। तो पहली बार पहले केस में क्या दिया है, थ्री पर्सन्स, यहाँ लिखेंगे थ्री, थ्री पर्सन्स जो है एक वॉल को बिल्ड कर रहे हैं फोर डेज में, तो यहाँ लिख लेंगे फोर डेज। अब यहाँ सबसे पहली जो चीज होती है ये है क्वेश्चन आपका रेशियो एंड प्रोपोर्शन से, ठीक है। तो पहला जो कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपको चेक करना पड़ता है वो ये कि जो भी क्वांटिटी दी हुई है number of persons and number of days, इसमें इनवर्स प्रोपोर्शन का रिलेशन है या फिर डायरेक्ट प्रोपोर्शन का रिलेशन है। कैसे पता करेंगे? देखिए, नंबर ऑफ पर्सन्स को यदि हम इंक्रीज करेंगे तो नंबर ऑफ डेज उस वॉल को बिल्ड करने के लिए घटेगा या बढ़ेगा। मतलब कि पर्सन्स की संख्या बढ़ेगी तो डेज बढ़ेगा या घटेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यदि थ्री पर्सन चार दिन बना रहे हैं तो सिक्स पर्सन क्या करेंगे, ये नंबर ऑफ डेज और कम होगा, रिड्यूस होगा, है कि नहीं। मतलब कि नंबर ऑफ पर्सन्स को इंक्रीज करने पर नंबर ऑफ डेज घट रहा है, इसका मतलब कि ये इनवर्स प्रोपोर्शन का रिलेशन है। और जब भी इनवर्स होगा तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करके इन दोनों मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा कांस्टेंट आएगा। मीन्स हम नेक्स्ट वाला यहाँ पर देख लेते हैं, हाउ मेनी डेज, तो कह रहा है कि हाउ मेनी डेज, तो मान लेंगे कि एक्स डेज, इसे मान लेते हैं x days, four person take, तो फोर पर्सन यहाँ लिख लेते हैं। अब यहाँ पर जो एक्स है वो निकल जाएगा किस तरीके से, जब हम यहाँ पहली बार यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कि थ्री इंटू फोर करेंगे, वो इक्वल आएगा फोर इंटू एक्स के। यही होता है प्रिंसिपल ऑफ इनवर्स प्रोपोर्शन। तो हम इसको सॉल्व कर लेंगे, three into four equal to four into x, means यहाँ से आप निकाल सकते हैं एक्स, एक्स वैल्यू निकलेगा तो ये निकलेगा three into four upon four, four one जा फोर, फोर वन जा फोर, यहाँ बचा थ्री, थ्री आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। तो आपका बी जो है करेक्ट आंसर है। यहाँ पर एक और कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं आप, यहाँ सॉल्व कर सकते हैं यूनिटरी। ओके, तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, 68 कह रहा है कि Ram can finish a piece of work in 20 days. तो राम जो है एक पीस ऑफ वर्क को 20 डेज में कंप्लीट कर लेता है। इसका मतलब यहाँ पर लिख लेंगे शॉर्टकट में यहाँ पर कि राम जो है one amount of work 20 days में कर लेता है। वन अमाउंट ऑफ वर्क कितने देर में, 20 डेज में राम करता है। और रमेश क्या करता है, रमेश रमेश जो है वन अमाउंट ऑफ वर्क कर लेता है ट्वेल्व डेज में, ट्वेल्व डेज में, राइट। अब कह रहे हैं कि Ramesh is worked on it for nine days. अब जो है रमेश ने नाइन डेज के लिए वर्क कर लिया। जब नाइन डेज के लिए वर्क करेगा तो पहले हमें निकालना पड़ेगा ना कि रमेश एक दिन में कितना काम करेगा। तो यहाँ से देखिए इसी रिलेशन से हम निकाल सकते हैं। तो ट्वेल्व डेज, ट्वेल्व डेज में one amount of work complete हो रहा है, ठीक है। तो वन डे में कितना अमाउंट ऑफ वर्क करेगा रमेश, ये निकालना है हमें, ठीक है। तो वन डे में ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे तो मिलेगा हमें वन अपॉन ट्वेल्व। तो one upon twelve amount of work जो है वन डे में कर लेगा रमेश। लेकिन हमें निकालना क्या है नाइन डेज में, क्योंकि रमेश जो है वर्क करता है, वर्क किया नाइन डेज के लिए। तो हम निकालेंगे यहाँ पर कि नाइन डेज में कितना कंप्लीट कर लेगा रमेश उस वर्क को। तो यहाँ से नाइन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बोथ साइड्स में, मतलब ये इतना मिल जाएगा, मतलब मिल जाएगा आपको नाइन अपान ट्वेल्व, और थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, मतलब हो जाएगा three upon four. Three upon four amount of work जो है नाइन डेज में कंप्लीट हो जाएगा। तो रिमेनिंग कितना बचेगा, रिमेनिंग जो होगा वो निकाल लेंगे। तो रिमेनिंग जो होगा वो होगा वन अमाउंट जो है पूरा फुल था तो वन में से माइनस कर देंगे क्या जो हो चुका है, तो थ्री बाई फोर हो चुका है, माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, फोर वन जा फोर, फोर में से थ्री जाएगा वन अपन फोर, राइट। यहाँ मल्टीप्लाई करिए और इससे माइनस कर लीजिए तो फोर में से थ्री जाएगा one upon four, one upon four amount of work जो है बचा हुआ है। अभी जो रिमेनिंग अमाउंट है इसको करने के लिए कितना देर में हो जाएगा राम के द्वारा। देखिए राम कैसे कर रहा है, राम का जो स्पीड है, जो वे ऑफ वर्किंग है वो ये है, मतलब कि एक अमाउंट ऑफ वर्क जो है कर ले रहा है ट्वेंटी डेज में, ठीक है। वन अमाउंट ऑफ वर्क यदि ट्वेंटी डेज में करता है राम, तो बताइए one upon four amount of work कितने दिन में करेगा। तो क्या करेंगे, वन अपान फोर से यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे, means one upon four into one करेंगे तो वन अपान फोर आएगा। One upon four amount of work जो है twenty into one upon four यहाँ भी करना पड़ेगा, दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब कहने का मतलब कि इस इक्वेशन में दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दीजिए वन अपान फोर से, तो यहाँ मिल जाएगा फोर वन फोर एंड फोर फाइव ट्वेंटी, मतलब कि one by four amount of work जो है राम कंप्लीट कर लेगा फाइव फाइव डेज में। That is your answer. तो रिमेनिंग डेज यहाँ पे फाइव, राम जो है फाइव डेज में करेगा, मतलब option B is the correct answer. Okay okay, next question is here sixty nine, कह रहा है कि if four x y is exactly divisible by three then the least value of x plus y is. तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा फोर एक्स वाई जो दिया हुआ है वो एक्चुअली थ्री डिजिट का एक नंबर है। ये जो फोर एक्स वाई है क्या है, थ्री डिजिट का एक नंबर है। तो दे दिया फोर एक्स एंड वाई, यहाँ पर क्या है, वाई जो है यूनिट्स प्लेस का डिजिट है, एक्स जो है टेंस प्लेस का डिजिट है और फोर जो है हंड्रेड प्लेस का। बोल रहा है कि ये जो नंबर है वो एग्जैक्टली डिविजिबल होगा, मतलब कि जब हम डिवाइड करेंगे यहाँ पर, कि मैं यहाँ पर लिख दूँ, यदि हम इसको डिवाइड करेंगे थ्री से तो जो रिमाइंडर आएगा वो क्या आएगा, जीरो आएगा। कहने का मतलब यही है। Then the least value of x plus y is, तब कह रहा है कि लिस्ट वैल्यू क्या होगी एक्स और वाई की, मैंने एक्स प्लस वाई जोड़ने पर जो मिलेगा वो लिस्ट वैल्यू क्या होगी। तो हम जानते हैं कि थ्री से डिविजिबिलिटी कंडीशन, थ्री से जो डिविजिबिलिटी कंडीशन होती है वो क्या होती है कि जब हम फोर एक्स वाई मतलब इसके डिजिट्स को ऐड करते हैं, means four plus x plus y जब इनको ऐड करते हैं, जब ये जो सम आएगा इसका four plus x plus y का जो सम आएगा वो यदि डिविजिबल है थ्री से, जब ये डिविजिबल है थ्री से, तो हम कहेंगे कि फोर एक्स वाई भी डिविजिबल होगा, है कि नहीं। तो यहाँ पर तो बोला ही है क्वेश्चन में कि थ्री से जो क्या है फोर एक्स वाई डिविजिबल है, इसका मतलब कि four plus x plus y ये भी जो है क्या होना चाहिए, थ्री से डिविजिबल होना चाहिए, मतलब रिमाइंडर यहाँ पे भी जीरो होना चाहिए। तो ये थ्री से डिविजिबल तभी होगा जब यहाँ पर x और y की ऐसा ऐसा वैल्यू लें कि इसको ऐड करने पर कुछ ऐसा मिले, ऐसा नंबर मिले जो थ्री से डिविजिबल हो। तो यह बस यहाँ बोला है कि लिस्ट वैल्यू आपको निकालना है x प्लस वाई का। तो बताइए यहाँ पर x प्लस वाई की वैल्यू कम, कम से कम क्या लेंगे, सबसे कम क्या लेंगे कि फोर में ऐड करने पर वो थ्री से डिविजिबल हो। तो देखिए ध्यान दीजिएगा, x और y की वैल्यू जो है हम दोनों कुछ भी लेंगे एनीथिंग, वो फाइव होना चाहिए, क्योंकि जब फाइव रहेगा तभी तो ऐड करने पर फाइव फोर नाइन होगा और नाइन जो है थ्री से डिविजिबल हो जाएगा। या फिर हमें सॉरी सॉरी नाइन तो बहुत बड़ा हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको जो है सोचना है बिल्कुल x प्लस वाई जो है लिस्ट वैल्यू लेना है यहाँ पर। तो x प्लस वाई की वैल्यू लिस्ट क्या होनी चाहिए, तो फोर में दो जोड़ने पर, फोर में जो है दो ऐड करने पर ये आ जाता है सिक्स, ठीक है, और सिक्स जो है थ्री से डिविजिबल है, थ्री टू सिक्स। इसका मतलब कि x और y का दोनों का जो सम है वो टू आना चाहिए, और यहाँ पे ऑप्शन टू नहीं दिया हुआ है, फाइव दिया हुआ है, तो फाइव रखने पर भी तो नाइन आ जाएगा और नाइन जो है थ्री से डिविजिबल होगा एग्जैक्टली, लेकिन फाइव आंसर नहीं होना चाहिए। यहाँ पर जो है टू आंसर दिया, टू ऑप्शन जो है दिया नहीं है, टू ऑप्शन भी देना चाहिए था, टू नहीं दिया, तो इसका मतलब क्या करेंगे। देखिए यहाँ पर मेरे कहने का मतलब यहाँ पे ये था कि यदि हम x और y का सम यदि टू ले लें, मैंने इनका सम करके यदि टू आ जाता तो इसे मान लीजिए वन और वन हो जाता, तो इनको ऐड करने पर क्या हो जाता, देखिए फोर फोर हंड्रेड इलेवन जो है ऐसा नंबर है जो कट जाएगा थ्री से, क्योंकि फोर में वन ऐड करने पर फाइव और वन ऐड करने पर क्या होगा, सिक्स होगा। तो यहाँ पर सिक्स जो है थ्री से एग्जैक्टली डिविजिबल है, तो यहाँ पर मतलब कि देना चाहिए टू, एक ऑप्शन देना चाहिए जो कि नहीं दिया हुआ है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है और ये क्वेश्चन में क्वेश्चन ही आई थिंक रॉन्ग है, क्योंकि फाइव यहाँ पर दिया हुआ है, तो यहाँ ऑप्शन के अनुसार तो फाइव होगा, लेकिन टू इसमें होना चाहिए, टू नहीं दिया हुआ है। अच्छा ये शायद टू हो <laughs> मे बी दैट, बट ये क्वेश्चंस कुछ ऐसे भी हैं जो रॉन्गली दिए रहते हैं आपके एग्जाम में, तो इसको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से आपको समझना पड़ेगा कि आखिर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है।
और सच में सही आंसर भी है उसमें या नहीं। यदि सही आंसर नहीं होगा तो खैर आपको मार्क्स मिल जाते हैं। ओके, चलिए next question by the way चलते हैं। Okay, our next question is question 70 और यहाँ पर क्या बोला है, the lengths of parallel sides of a trapezium are 19 centimetre and 13 centimetre and its area is 128 centimetre square, the distance between the parallel sides is, मतलब कि हमारे पास एक ट्रेपेजियम है, ठीक है, एक ट्रेपेजियम है और इस ट्रेपेजियम का, इस ट्रेपेजियम क्या दे दिया है, पैरेलल साइड्स दे दिया है। तो ये दे दिया है 19 सेंटीमीटर और ये दे दिया है 13 सेंटीमीटर, सॉरी उल्टा मैंने लिख दिया, <laughs> जो लंबा रहेगा वो तो नीचे रहेगा ना। ओके, ये आपका दिया हुआ है 19 सेंटीमीटर एंड ये दिया हुआ है 13 सेंटीमीटर। करेगा its area is 128 centimetre square, 128 centimetre square क्या है, इसकी एरिया है। The distance between the parallel sides is, तो इनके बीच का जो डिस्टेंस होगा, मतलब ये जो डिस्टेंस होगा ये क्या होगा, मीन्स यही आपकी क्या है, हाइट है। तो हाइट पूछ रहा है, तो हम जानते हैं area of a trapezium, area of a trapezium trap equal to क्या होता है, one by two into sum of parallel sides. Sum of parallel sides means 13 और 19 को क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, यहाँ हो जाएगा 13 प्लस 19 इंटू हाइट, ये फॉर्मूला होता है। तो हमारे पास ये एरिया ऑफ ट्रेपेजियम दिया हुआ है, ठीक है, तो वन बाई टू इंटू यहाँ पे ऐड करेंगे तो मिलेगा 32 into H equal to हो जाएगा 128, ठीक है। यहाँ 2 से कटेगा तो ये मिल जाएगा 16 और एच बराबर निकल जाएगा 128 अपान 16, एट टू जा 16 हो जाएगा, सॉरी यहाँ पर जो है ये हम एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एट वन जा एट एंड एक्स एट सिक्स जा एट वन जा एट, फोर फोर्टी एट हो गया, एट सिक्स जा फोर्टी एट, ओके, टू वन जा टू एंड टू एट जा सिक्सटीन। तो यहाँ पर एच बराबर जो निकलेगा वो हो जाएगा 8 centimetre, means distance between these parallel sides is 8 centimetre, मतलब ऑप्शन सी करेक्ट है आपका। ओके, तो ये रहे आपके कुछ क्वेश्चंस जो मैंने सॉल्व किया अब तक, और thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा सॉल्यूशंस तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है, और यदि मान लीजिए डाउट आपको नहीं भी है तब भी कुछ कमेंट करेंगे, मेरे लिए अच्छा रहेगा। Thank you so much again, bye.